हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप Windows 7 के अंदर mantra device kaise install कर सकते हो, ठीक है। तो जैसा कि आप देख पा रहे होगे आपके सामने एक Windows 7 सिस्टम है जो कि मैंने आपके लिए स्पेशली न्यू विंडोज़ इंस्टॉल की है। और इस सिस्टम के अंदर हम जो अपनी मंत्रा है MF100 जो हम इंस्टॉल करके आपको दिखाएंगे और कोई भी समस्या आती है उसका समाधान आपको देंगे, ठीक है। इस प्रोसेस के थ्रू आप किसी भी न्यू लैपटॉप हो, डेस्कटॉप हो, किसी भी एनी वन सिस्टम में जो mantra device है सेम प्रोसेस से आप अपने जो mantra device है उसको इंस्टॉल कर सकते हो। तो उम्मीद करेंगे आप इस वीडियो में पूरा ज़रूर देखोगे, लास्ट तक आप बने रहेंगे, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा कि अपनी मंत्रा जो डिवाइस है उसको अपने जो सिस्टम है उसके अंदर कनेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने हमारी mantra device है अपने सिस्टम के अंदर कनेक्ट कर दी है। और उसके बाद आपको करना क्या होगा, आपको कुछ सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने होंगे क्रोम ब्राउज़र पे जाकर, ठीक है। यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र को ओपन करते हैं और ओपन करने के बाद यहाँ पर सर्च में जाके आपको लिखना है एम ए, यहाँ पे सॉरी आपको mantra RD service. तो यहाँ पे mantra RD service लिखना है। जैसा कि आप देख पा रहे हो नीचे आ चुका है, सिंपली इस पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पे जो फर्स्ट वेबसाइट आ रही है सिंपली उसी पे क्लिक कर देना है आपको, ठीक है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा जो कि आपका है कैप्चर फीड करने का, वो आपको कैप्चर फीड कर लेना है यहाँ पे, ठीक है। फीड करने के बाद यहाँ पे सबमिट कर देना है। तो यहाँ पे दोस्तों मंत्रा की जो वेबसाइट है वो ओपन हो चुकी है और यहाँ पे आपको से आपको इसका सॉफ्टवेयर वगैरह है वो डाउनलोड करना है। तो सबसे पहले हम बता दें आपको सॉफ्टवेयर कौन कौन से डाउनलोड करने हैं। सबसे पहले आपको डाउनलोड करना है, यहाँ पे देख पा रहे हो डाउनलोड MF100 driver, ठीक है। ये Windows 7 हो, विंडोज़ 10 हो, विंडोज़ 11 हो या कोई से विंडोज़ हो, सभी के लिए यही सॉफ्टवेयर चलेगा। इसको हम ओके करके इसको इंस्टॉल कर लेते हैं, डाउनलोड कर लेते हैं। और उसके बाद आपको डाउनलोड करना हो यहाँ पे डाउनलोड MF100 RD service, ठीक है। इसको भी डबल क्लिक या क्लिक करोगे तो ये इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपको कुछ भी नहीं इंस्टॉल करना है। इसके बाद आपको चले जाना है डेस्कटॉप पे, यहाँ पे डाउनलोड हो चुके हैं सभी। तो इस वेबसाइट को आपको मिनिमाइज़ कर देना है या फिर आप इसको काट सकते हो, ठीक है। इसको मिनिमाइज़ कर देना है। उसके बाद आपको जैसे this PC में जाना है और वहाँ पे जाके आपको डाउनलोड के अंदर जाना है। डाउनलोड में जाने के बाद जहाँ पे आपके ये सॉफ्टवेयर सेव हुए हैं, इसको मैं मिनिमाइज थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ जिससे वो आपको आसानी से दिखे। उसके बाद जो आपका जो नीचे वाला सॉफ्टवेयर है इस पर डबल क्लिक करके आपको इंस्टॉल कर लेना है इसको। सबसे पहले इसका जो मेन ऐप सॉफ्टवेयर है उसको आपको इंस्टॉल करना है। तो इसको हम इंस्टॉल करते हैं। पहले डबल क्लिक हमने कर दिया, थोड़ा टाइम ले सकता है तो इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा जो रन का ऑप्शन आ गया है, सिंपली हम यहाँ से इसको रन कर देंगे और रन करने के बाद यहाँ पे ओके का ऑप्शन आएगा, सिंपली इसको ओके कर देंगे। यहाँ पे हमारा जो इंस्टॉलेशन का प्रोसेस है स्टार्ट हो जाएगा। सिंपली यहाँ पे डबल यहाँ पे क्लिक करेंगे और हमारा जो एम एफ जो mantra device है वो इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है, ठीक है दोस्तों। तो इसको कंप्लीट होने देते हैं। अगर कोई एरर वगैरह आता है तो हम उसका भी सॉल्यूशन आपको अभी ही बता देंगे, ठीक है।
तो अभी तक तो हमारे सिस्टम में कोई एरर नहीं आया, हो सकता है आपने कोई पुरानी विंडोज़ डाली हो उसमें आ सकता है। तो फिलहाल हम नॉर्मल इंस्टॉलेशन, पहली बात तो आएगा ही नहीं आपके सिस्टम में, क्योंकि न्यू फ्रेश इंस्टॉल में क्या समस्या आती है, जैसे आप देख पा रहे होगे आपने ये नया डाउनलोड किया है ना सॉफ्टवेयर, तो यहाँ पे एन टी ई ये जो सॉफ्टवेयर है, ये जो ड्राइवर है, ये आपका ऑटोमेटिक उठा लेगा अगर आप नया सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करोगे, उसके बाद नया सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके इंस्टॉल करोगे तो। अगर आप पुराना सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करोगे तो ये नहीं लेगा, इसका एरर आ सकता है। इसके लिए आपको करना क्या होगा, हो सकता है आप डाउनलोड ना करो, लेकिन आप ये वीडियो पूरा देख रहे हो तो आपने लेटेस्ट ही डाउनलोड किया होगा तो आपको समस्या नहीं आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो लगभग कंप्लीट हो चुका है इंस्टॉलेशन का प्रोसेस, अगर थोड़ा टाइम लेता है तो यहाँ पे ये ले सकता है, तो थोड़ा हमें और समय देना है अपने सिस्टम को और हमें कुछ भी नहीं करना है यहाँ पे फ़िलहाल। तो दोस्तों यहाँ पे हमें एक बार इसको टिक करके इंस्टॉल कर देना है और हमारा जो सारा काम था वो ऑटोमेटिक ही कंप्लीट हो चुका है, हमें कुछ नहीं करना पड़ा। तो यहाँ पे थोड़ा सा और वेट कर लेंगे हम, यहाँ पे इंस्टॉलेशन अब भी स्टार्ट है। तो दोस्तों यहाँ पे जैसा कि आप देख पा रहे हो हमारा जो मंत्रा का जो सॉफ्टवेयर है वो हमारा रन हो चुका है और यहाँ पे जो हमारा कैप्चर है वो करने का ऑप्शन आ चुका है और हमारी mantra device में भी लाइट आ चुकी है। तो यहाँ पे मेरा जो कैप्चर था वो कैप्चर भी कर लिया है, यहाँ पे आप देख पा रहे हो, आप पढ़ पा रहे होगे, यहाँ पे सक्सेसफुली हो चुका है। तो हम इसको एग्जिट कर देंगे यहाँ से और हमारा जो ये काम था ये कंप्लीट हो चुका है। लेकिन अभी हमारा mantra device है वो अभी इंस्टॉल नहीं हुई है कम्प्लीटली, ठीक है दोस्तों। उसको कैसे अभी मैं अभी आपको निकाल के दिखाता हूँ, जैसे कि हमने इसको निकाल दिया, यहाँ पे कोई भी मैसेज शो नहीं हुआ। हालांकि यहाँ पे मैसेज शो होना चाहिए अब कि भाई आपने mantra device लगाया है, mantra device रिमूव कर दिया, mantra device आपने लगा दिया, ठीक है। वो कैसे शो होगा, उसके लिए आपको जो दूसरा एप्लीकेशन हमने डाउनलोड कराया था आपको, ये था mantra rd service। तो सिंपली उसको भी आपको इंस्टॉल करना होगा आपके सिस्टम के अंदर। और उसके बाद जो आपका जो डिवाइस है उसको जैसे mantra device remove, mantra device attach, ऐसा कुछ चेंजमेंट होके आएगा। अगर कोई एरर वगैरह होगा वो भी वहाँ यहाँ पे कोने में शो करेगा जब भी आप इसको चालू करोगे। थोड़ा वेट करते हैं, यहाँ पे रनिंग का ऑप्शन आ गया, सिंपली इसको रन करते हैं और ओके कर देते हैं। तो ओके करने के बाद यहाँ पे हमें कुछ नहीं करना, यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है और इंस्टॉल कर देना है, बाकी कुछ नहीं करना। ये सारा प्रोसेस हमारा ऑटोमेटिक था, सब कुछ हमारा हो गया और यहाँ से हम इसको फिनिश कर देते हैं, ठीक है। अब हम आपको एक बार mantra device को हम हमें अनप्लग करके दिखाते हैं। जैसा कि हमने अनप्लग कर दिया, अभी हमारे सिस्टम में कोई भी जो समस्या है वो नहीं हुई, हमारा जो कोई भी एरर नहीं आया। तो अभी हम इसको लगाते हैं अपने सिस्टम के अंदर और जैसे ही लगाते हैं यहाँ पे आप देख पा रहे हो डिवाइस अटैच का ऑप्शन आ रहा था, प्लीज़ कंटिन्यू टू।
यहाँ पे हमारा जो mantra device है वो कनेक्ट हो चुका है। ठीक है दोस्तों, अब हमें कोई भी समस्या नहीं है। अभी आप देख पा रहे हो firmware to ready to use नहीं आया, जब तक वो सिस्टम में नहीं दिखाएगा जब तक आपकी mantra device है वो रेडी नहीं होगी। तो एक बार हम फिर से इसको निकालते हैं। यहाँ पे डिवाइस रिमूव का ऑप्शन आ गया और वापस से इसको लगाते हैं और लगाने के बाद अब देखते हैं हम क्या शो करता है हमें। तो यहाँ पे एडवांस कंटेक्ट यहाँ पे आप देख पा रहे होगे ये और सक्सेसफुली कनेक्टेड फॉर टू आ चुका है। ठीक है दोस्तों, अब करना क्या होगा, जो आपका जो सिस्टम है उसको आपको एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। रीस्टार्ट करने के बाद आपको वापस से प्लग इन करना है इसको, तब आपका रेडी टू यूज का ऑप्शन वापस से आ जाएगा अगर किसी के सिस्टम में रेडी टू यूज का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो। ठीक है, तो एक बार मैं फिर से इसको लगा के दिखाता हूँ mantra device को। ये मैंने लगा दिया इसको और यहाँ पे मैसेज आने वाला है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो फर्मवेयर रेडी टू यूज आ चुका है। किसी के सिस्टम में नहीं आ रहा है तो थोड़ा वेट करें, सिस्टम को रीस्टार्ट करें, उसके बाद जो आपका जो mantra device है वो काम करने लग जाएगा। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और आपकी जो mantra device है वो आपके सिस्टम में काम कर रही होगी। अगर आपकी जो mantra device आपके सिस्टम में काम करने लग गई है तो आप हमारे इस वाले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और वीडियो को लाइक कर सकते हो। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।